जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास है vi का सिम कार्ड, लेकिन उस पर आप जो 4G पे इंटरनेट चलाना चाहते हो तो वो नहीं चल पाता है, ऑटोमेटिक 2G या तो 3G पे आ जाता है। तो आपको पता है कि 4G पे जब सिलेक्ट रहता है तो आपका स्पीड बहुत ज़्यादा मिलता है, लेकिन 2G पे हो जाता है, 3G पे हो जाता है तो आपका स्पीड डाउन हो जाता है। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने मोबाइल में vi के सिम पे अपने इंटरनेट को 4G पे ही फिक्स करके रख सकते हो, कभी भी आपको 2G 3G नहीं होगा। अगर आप भी परेशान हो तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देख लीजिए। मैं आपको दो सेटिंग्स बताने वाला हूँ, दोनों 100% वर्किंग सेटिंग्स है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आकर के वीडियो को देख रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस चैनल को बनाया हूँ। आप सभी को जो भी प्रॉब्लम होता है उसके ऊपर मैं वीडियो बना करके वहाँ पे अपलोड कर देता हूँ। अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, मैं आपके सवालों का पर्सनली जवाब वहाँ पे दे देता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको अगर vi के सिम पे हमेशा के लिए 4G को एक्टिवेट करके रखना है तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में डायलर को ओपन करना होगा, ठीक है। डायलर को ओपन करके यहाँ पे एक कोड आपको टाइप करना है। वो कोड मैं आपको बता देता हूँ, star hash star hash four six three six hash star hash star. जैसे ये कोड आप डायल करोगे तो आपको यहाँ पे एक टेस्टिंग का विंडो आ जाएगा, ठीक है। ये नंबर मैं आपको डिस्प्ले पे शो कर दूंगा कोड, ठीक है, उसको आराम से आप डाल सकते हो। तो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको देखना है कि कौन से स्लॉट में आप सिम कार्ड लगाए हो vi वाला। अगर आप सिम कार्ड 1 में लगाए हो vi तो आपको फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1 पे क्लिक करना होगा। अगर आप सिम कार्ड 2 पे लगाए हो vi को तो आपको फ़ोन इन्फॉर्मेशन 2 पे क्लिक करना होगा। चलिए मैं यहाँ पे फ़ोन इन्फॉर्मेशन 1 पे क्लिक करता हूँ, मैं 1 में ही लगाया हूँ। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा सेट प्रेफरेड नेटवर्क टाइप का। यहाँ पे एक बॉक्स टाइप बना हुआ है, एरो है, यहाँ पे एरो पे क्लिक करेंगे तो ये विंडो आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको फाइंड कर लेना है एल टी ई ओनली, ठीक है। आपको एल टी ई ओनली फाइंड करके उसको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा अपडेट एंड रिफ्रेश का। तो इसको क्या करना है, पहले अपडेट वाले बटन पर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पे रिफ्रेश कर देना है। अगर आपके फ़ोन में ये कोड डालने के बाद में विंडो नहीं आता है तो आपको क्या करना है, चले जाना है आपको प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद में वहाँ पे आपको टाइप करना है 4G switcher search box में और उसको सर्च करना है। तो एक एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा 4G स्विचर का, बहुत ही छोटा सा एम बी का एप्लीकेशन है, उसको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिए। फिर उस एप्लीकेशन से आप इस वाले विंडो पे आ जाओगे बहुत ही आराम से। फिर यहाँ पे क्लिक करके एल टी ओनली कर लीजिएगा, उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट करके लिखिएगा, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे फॉलो करना चाहते हो तो फॉलो कर लीजिए, आपके सवालों का पर्सनली जवाब मैं दे देता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।